बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लेंथ Measuring इंस्ट्रूमेंट्स में जो सबसे कॉमन इंस्ट्रूमेंट हम यूज़ करते हैं वो एक रूलर है। लेकिन अगर हम रूलर से जो रीडिंग ले रहे हैं उससे ज़्यादा प्रिसाइज रीडिंग लेना चाहते हैं तो हम एक वर्नियर कैलिपर यूज़ करते हैं। लेकिन अगर हम वर्नियर कैलिपर से भी ज़्यादा प्रिसाइज रीडिंग लेना चाहें तो हम screw gauge यूज़ करते हैं। एक ऑर्डिनरी रूलर हमें वन millimeter तक प्रिसाइज रीडिंग दे सकता है। वर्नियर कैलिपर, ये जो कॉमन लैब वर्नियर कैलिपर है, ये 0.1 millimeter तक ले सकता है, लेकिन screw gauge हमें 0.01 millimeter तक मेजरमेंट दे सकता है। अब screw gauge से रीडिंग कैसे लेते हैं, सबसे पहले इसकी कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं। तो screw gauge के ऊपर ये दो जॉज होते हैं, एक फिक्स जॉ है और ये दूसरा मूवेबल जॉ है। और ये मूवेबल जॉ जो है ये इस दूसरी सर्कुलर स्केल के साथ अटैच्ड है और इसके रोटेट करने से ये भी रोटेट करके ऊपर होता है। अब इसके ऊपर दो स्केल्स होते हैं, एक मेन स्केल है और दूसरी ये सर्कुलर स्केल। मेन स्केल के ऊपर सबसे पहले देखते हैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन लगी हुई है। इस हॉरिजॉन्टल लाइन को हम इंडेक्स लाइन बोलते हैं या डेटम लाइन भी कहते हैं। और इस हॉरिजॉन्टल लाइन से ऊपर भी ये वर्टिकल डिविजन है और इस हॉरिजॉन्टल लाइन के नीचे भी ये वर्टिकल डिविजन है। सबसे पहले डिवीजन है ज़ीरो, उसके बाद ये नेक्स्ट नीचे वाली डिवीजन है सबसे पहली वाली, ये ज़ीरो पॉइंट फाइव मिलीमीटर्स, उसके बाद वन millimeter, फिर one point five, two, two point five and so on. Circular scale पर इस screw gauge में टोटल डिविजन्स हैं fifty, forty five plus five again fifty divisions हैं ऑन द सर्कुलर स्केल। कोई भी Measuring इंस्ट्रूमेंट जब हम यूज़ करते हैं तो सबसे पहले हम उसका least count फाइंड आउट करते हैं। Least count इस screw gauge का फाइंड आउट करने के लिए हमें सबसे पहले इसकी पिच को डिटरमिन करना होगा। पिच क्या चीज़ है? जब इसकी सर्कुलर स्केल को हम एक कंप्लीट रोटेशन देते हैं तो हॉरिजॉन्टल स्केल पर जो डिस्टेंस ट्रैवल होता है that is called the pitch. जैसे अभी सर्कुलर स्केल की जो ज़ीरो वाली डिवीजन है वो इंडेक्स लाइन के साथ मैच कर रही है, तो अगर मैं इसको एक एंटी क्लॉकवाइज कंप्लीट रोटेशन दूंगा, दोबारा से जब वो ज़ीरो वाली लाइन आकर इंडेक्स लाइन के साथ कोइंसाइड करेगी तो ऐसा करने से Screw ओपन हुआ है और Screw ओपन होने से जो डिस्टेंस हॉरिजॉन्टल स्केल पर ट्रेवल हुआ है that is called the pitch. देखिए अब आपको ये नीचे वाली एक डिवीजन नज़र आ रही होगी मेन स्केल के ऊपर, तो इसका मतलब है इसकी पिच है ज़ीरो पॉइंट फाइव millimeter या smallest division on the main scale भी इसको कह सकते हैं। अब अगर इस पिच को हम डिवाइड करते हैं with the total number of divisions on the circular scale, तो will get the least count of this screw gauge. तो पॉइंट फाइव को हम फिफ्टी से डिवाइड करें तो इसका least count आता है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन मिलीमीटर्स।
नेक्स्ट थिंग जो हम किसी भी Measuring इंस्ट्रूमेंट में फाइंड आउट करते हैं वो उसका ज़ीरो एरर है। यानी जब आप ये जॉज क्लोज करें तो रीडिंग इसको ज़ीरो शो करनी चाहिए। जब कोई ऑब्जेक्ट हमने जॉज के दरमियान नहीं रखा हुआ तो पहले जॉज को हम क्लोज करते हैं। देखिए लाइटली यहाँ से क्लोज करेंगे जॉज को, प्रेस नहीं करना, अनड्यू प्रेशर नहीं देना। आइडियली ये दोनों horizontal lines, zero of the circular scale and the index line, they should coincide. Ideally वो इस कंडीशन में होना चाहिए, लेकिन जब हम इसको टाइट करते हैं तो हम देखते हैं तो ज़ीरो थोड़ा सा स्लाइड ऊपर की तरफ हो जाता है सर्कुलर स्केल का, और मेन स्केल के साथ इस वक्त फोर्टी नाइन्थ लाइन सर्कुलर स्केल की कोइंसाइड कर। अब हमने ये देखना है कि ज़ीरो से कितनी डिविजन्स पहले आ रही है इंडेक्स लाइन, ज़ीरो से कितनी डिविजन्स पीछे रह गई है। तो ज़ीरो से सिर्फ एक डिवीजन पीछे रह गई है हॉरिजॉन्टल लाइन, तो इसका मतलब ये है कि इसमें माइनस वन डिवीजन का ज़ीरो एरर है। अब इस एरर को हम least count से मल्टीप्लाई करेंगे 0.01 millimetre से, तो इस इंस्ट्रूमेंट के अंदर minus zero point zero one millimetres zero error है। लेकिन अगर कोई इंस्ट्रूमेंट ऐसा हो जिसमें ये ज़ीरो नीचे रह जाए इंडेक्स लाइन से और इंडेक्स लाइन के साथ कोई और डिवीजन कोइंसाइड करे, जैसे फॉर एग्जांपल इस कंडीशन में इंडेक्स लाइन के साथ एट्थ लाइन सर्कुलर स्केल की कोइंसाइड करनी, एट्थ लाइन, तो इस इंस्ट्रूमेंट में फिर एरर होता एट डिविजन्स का, और उसको least count से हम मल्टीप्लाई करते हैं 0.01 के साथ, तो इसमें 0.08 mm का ज़ीरो एरर। तो अगर ज़ीरो इंडेक्स लाइन से नीचे रह जाए तो पॉजिटिव ज़ीरो एरर है, और अगर ज़ीरो इंडेक्स लाइन से ऊपर चला जाए तो नेगेटिव ज़ीरो एरर है। उसके बाद हम इससे मेजरमेंट लेते हैं डायमीटर की। यूजुअली हमें या तो कोई थिन वायर दी जाती है या सफ़ेयर दिया जाता है, तो हम इस सफ़ेयर का भी इसके साथ डायमीटर फाइंड आउट कर सकते हैं, फिर वॉल्यूम फाइंड आउट कर सकते हैं, और इस वायर का भी कर सकते हैं। तो हम ये दोनों का करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए सबसे पहले इसको जॉज के अंदर प्लेस करेंगे और फिर जॉज को टाइट करेंगे उसी तरह लाइटली। अब हमने इंस्ट्रूमेंट पे दो रीडिंग्स लेनी है, दो डिविजन्स की रीडिंग्स पढ़नी है, एक मेन स्केल और दूसरी सर्कुलर स्केल। तो मेन स्केल रीडिंग देखिए, सर्कुलर स्केल से पहले पहले आपको मेन स्केल पे आसानी से जो रीडिंग नज़र आ रही है वो मेन स्केल रीडिंग है। जैसे देखिए ज़ीरो के बाद नेक्स्ट रीडिंग हमें पॉइंट फाइव भी नज़र आ रही है, फिर उसके बाद ये ऊपर वाली वन भी नज़र आ रही है, और उसके बाद वन पॉइंट फाइव भी नज़र आ रही है। इसका मतलब है आसानी से मेन स्केल पे हमें वन पॉइंट फाइव millimetre नज़र आ रहा है। तो मेन स्केल रीडिंग में हम वन पॉइंट फाइव millimetre लिखते हैं। उसके बाद सर्कुलर स्केल की तमाम लाइनों में से जो लाइन इंडेक्स लाइन के साथ एग्जैक्टली मैच कर रही होगी वो सर्कुलर स्केल रीडिंग होगी। जैसे फोर्टी के बाद 41 एंड then उसके बाद फोर्टी सेकेंड लाइन देखिए, जो सर्कुलर स्केल की फोर्टी सेकेंड लाइन है वो इंडेक्स लाइन के साथ एग्जैक्टली कोइंसाइड कर रही है। तो सर्कुलर स्केल की रीडिंग में हम लिखेंगे 42। और हमने क्या करना है, इस सर्कुलर स्केल रीडिंग को हमने मल्टीप्लाई करना है least count के साथ, यानी 42 को हम 0.01 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.42 mm हो जाएगा। और इसको हम ऐड कर देंगे main scale reading which was 1.5. So 1.5 plus 0.42, this will give us the total diameter of this one. और फिर जब हम ये कैलकुलेट कर चुकेंगे, अब जो स्टार्ट में हमने एरर डिटर्मिन किया था माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, वो एरर इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। लेकिन चूंकि नेगेटिव एरर है और सब्ट्रैक्शन के साथ भी माइनस का साइन आएगा, तो दोनों साइंस माइनस एंड माइनस दोनों प्लस में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो इसका मतलब है 0.01 आपने अपनी फाइनल रीडिंग में ऐड कर देना है। अब इसके बजाय हम इस सफेर को रखते हैं जिसका डायमीटर इससे ज़्यादा है। तो देखिए इसको अगेन जॉज के दरमियान प्लेस करेंगे और जॉज को टाइट करेंगे, और बिल्कुल उसी तरह जैसे हमने मेन स्केल और सर्कुलर स्केल की रीडिंग थोड़ी देर पहले ली थी उसी तरह लेंगे। लेकिन अब हम देखिए रीडिंग हमारे पास मेन स्केल की 10 से ज़्यादा आ रही है। देखिए 10 के बाद हमें 11 भी, we can read 11, you can read 12, 13 and 14 as well. 14 हमें आसानी से नज़र आ रहा है मेन स्केल के ऊपर, तो will take the main scale reading as 14 millimetres. और उसके बाद अगर आप देखें तो सर्कुलर स्केल की फोर्टीन लाइन ऑलमोस्ट कोइंसाइड कर रही है इंडेक्स लाइन के साथ, फोर्टीन लाइन कोइंसाइड कर रही है। तो सर्कुलर स्केल रीडिंग विल बी 14। अब इस 14 को अगेन हम मल्टीप्लाई करेंगे least count के साथ 0.01 के साथ, और फिर इस 14 को ऐड कर देंगे in our main scale reading which was 14 millimetres. तो 14 प्लस 0.14 मेक्स इट 14.14 मिलीमीटर्स। और अगेन चूंकि नेगेटिव जीरो एरर था, नेगेटिव 0.01, वो नेगेटिव 0.01 का एरर आप अपनी ऑब्जर्व रीडिंग में ऐड कर देंगे। तो this will give us the final reading of the diameter of this sphere. अब इस डायमीटर की रीडिंग से फिर हम इसका वॉल्यूम कैलकुलेट करेंगे। Four upon three pi r cube formula है वॉल्यूम कैलकुलेट करने का of a sphere. First we look at some questions जो practical based assessment के पेपर में इस Practical से रिलेटेड है। तो अपने practical based assessment PBA का एग्जाम होगा, उसमें कुछ इस किस्म के क्वेश्चंस आएंगे। Sir let's have a look at some practice questions for this practical. पहला क्वेश्चन है, ये डायग्राम हमें गिवन है, इस डायग्राम को देखते हुए हमने डिटरमिन करना है पिच और फिर least count इस screw gauge का। तो यहाँ देखिए वेरी केयरफुली, इस डेटम लाइन से नीचे भी डिविजन्स हैं और ऊपर भी डिविजन्स हैं, लेकिन आपने बहुत ध्यान से देखना है कि total number of division 0 और 10 के दरमियान में कितने।
तो टोटल डिविजन्स अगर आप ये सारी काउंट करें, बॉटम वाली भी और टॉप वाली भी, तो टोटल डिविजन्स बनती है टेन। तो इसका मतलब है ज़ीरो के बाद नेक्स्ट ये जो नीचे वाली डिवीजन है, it is not zero point five in this situation, ये डिफरेंट है इसमें नीचे। ज़ीरो के बाद नेक्स्ट वन है, फिर two, three, four, five, six, seven, eight, nine and ten. तो वन इसकी पिच बनती है, it is not zero point five pitch इस पर्टिकुलर screw gauge की, it is one M M. और अगर आप इसका least count डिटरमिन करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, वन चूँकि इसकी पिच है और टोटल नंबर ऑफ डिवीजन इसकी सर्कुलर स्केल पे देखिए यहाँ पर 95 लिखा हुआ है, तो 95 से आगे 10 और डिवीजन है, तो ज़ीरो तक पहुँच कर यहाँ पर टोटल हो जाएगी 100 डिवीजन्स। तो टोटल डिवीजन सर्कुलर स्केल के ऊपर इस डायग्राम में 100 है। तो if you divide one with a hundred you will get zero point zero one M M. इसका भी वही least count है जो भी थोड़ी देर पहले मैंने आपको दिखाया था, लेकिन उसमें जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, इंडेक्स लाइन है, उस पर पहली डिवीजन थी ज़ीरो, उसके बाद जो नेक्स्ट नीचे वाली डिवीजन थी वो मैंने आपको ज़ीरो पॉइंट फाइव बताई थी, वन, फिर one point five two, two point five three, three point five four, four point five और उसके बाद यहाँ पर फाइव लिखा हुआ था। यहाँ पर सिर्फ ये चीज़ है कि ज़ीरो के बाद ये तमाम डिवीजन तो फिर टेन लिखा हुआ है। ये ज़रा ध्यान से डायग्राम से देखकर आपने डिटर्मिन करना होता है। Next question is, uh, screw gauge can have a zero error which can be determined by closing the jaws of the screw gauge. तो ये जॉज क्लोज किए हुए screw gauge के, उसमें एरर आपने देख के बताना है कितना है। तो यहाँ भी ध्यान से देखना है आपने कि इंडेक्स लाइन के साथ आपने देखना है कौन सी लाइन कोइंसाइड कर रही है। तो इंडेक्स लाइन के साथ अगर आप गौर से देखें, ये फोर्टीएथ लाइन है, यहाँ फोर्टी थर्ड लाइन है जो इंडेक्स लाइन के साथ कोइंसाइड कर रही है, यानी सर्कुलर की लाइन नंबर फोर्टी थ्री है जो कि इंडेक्स लाइन के साथ कोइंसाइड कर रही है, लेकिन आपने एरर फोर्टी थ्री नहीं लिख देना। वाई? Because हमने सिर्फ ये देखना होता है कि ज़ीरो और इंडेक्स लाइन एक दूसरे से कितने दूर हैं, ज़ीरो कितना ऊपर है इंडेक्स लाइन से। तो टोटल डिवीजन चूँकि फिफ्टी हैं, जहाँ पे ये ज़ीरो लिखा हुआ है यहाँ तक टोटल डिवीजन फिफ्टी हैं, तो फिफ्टी और फोर्टी थ्री के दरमियान लाइंस हैं सेवन ओनली। तो इसका मतलब है इसमें जो एरर आएगा वो आएगा सेवन, और उस सेवन को आप least count से मल्टीप्लाई करेंगे यानी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन के साथ, तो बेसिकली इसमें negative zero point zero seven M M का एरर आएगा। माइनस का साइन जरूर लिखिएगा sir, because this is negative error. अच्छा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद उस क्वेश्चन में आ, हमने रीडिंग डिटरमिन करनी होगी कितनी आ रही है by looking at the diagram again. So screw gauge से हम इस एक सॉलिड सिलेंडर का डायमीटर डिटरमिन कर रहे हैं, तो सॉलिड सिलेंडर का डायमीटर डिटरमिन करने के लिए एक डायग्राम बनी हुई है। अब इसमें से आपने क्या क्या कैलकुलेट करना है। Number one, main scale reading. तो अभी जैसे मैंने थोड़ी देर थोड़ी देर पहले आपको बताया था, जो मेन स्केल पर आपको सर्कुलर स्केल से पहले आसानी से रीडिंग नज़र आ रही है, that is your main scale है। तो सर्कुलर स्केल से पहले पहले आपको वन एम एम भी नज़र आ रहा है, टू एम एम भी नज़र आ रहा है, ये टू एम एम आपको आसानी से नज़र आ रही है, तो आपकी मेन स्केल रीडिंग है टू एम एम।
सर्कुलर स्केल डिवीजन, ये जो सर्कुलर स्केल की लाइन है जो इंडेक्स लाइन के साथ कोइंसाइड कर रही है। अब यहाँ 50 में से माइनस नहीं करना, जो भी लाइन है वो लिख देनी है। तो 15, उसके बाद ये 16 है, 17 एंड फिर, फिर 18, तो 18 लाइन कोइंसाइड कर रही है। तो सर्कुलर स्केल की लाइन डिवीजन 18, इसके साथ कोई यूनिट नहीं है। फिर उसको आपने मिलीमीटर्स में कन्वर्ट करना है। What is the circular scale reading, not the division. तो आपने उस 18 को मल्टीप्लाई कर देना है 0.01 मिलीमीटर्स के साथ, तो वो कन्वर्ट हो जाएगा मिलीमीटर्स में, विच इज़ 0.18 mm। फिर ऑब्जर्व डायमीटर यानी मेन स्केल रीडिंग और जो सर्कुलर स्केल रीडिंग है उनको ऐड कर दें। तो 2 में आप 0.18 ऐड कर दें तो your observe reading will be 2.18। यानी इस इंस्ट्रूमेंट से आपने 2.18 mm ऑब्जर्व कर लिया। लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन में आप देखेंगे कि आपने इससे पहले ऊपर एक एरर भी डिटरमिन किया था, तो वो इस एरर को इंक्लूड कर दे 2.18, और वो एरर था नेगेटिव 0.07, तो नेगेटिव 0.07 इसमें ऐड भी साथ करेंगे, तो 2.18 और उसमें एरर है नेगेटिव, तो एरर हमेशा करते हैं माइनस, लेकिन उसके साथ माइनस अपना भी है एक साइन, तो बेसिकली दोनों माइनस और माइनस ऐड अप हो जाएंगे, तो 2.18 plus 0.07 and that will give you 2.25 mm as the final corrected diameter. और अगर ये एरर पॉजिटिव होता तो फिर हम इसमें से जस्ट 2.18 में से माइनस करते 0.07, लेकिन चूंकि ये नेगेटिव एरर था, इसका अपना भी एक माइनस का साइन है, तो ये दोनों माइनस ऐड अप होकर प्लस आ जाए। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि करेक्टेड रीडिंग निकालने का फॉर्मूला क्या है, तो फॉर्मूला है आप सबसे पहले main scale reading, main scale reading लेते हैं, उसके बाद आप circular scale division, circular scale की डिवीजन लेते हैं, फिर आप उस सर्कुलर स्केल की डिवीजन को least count से मल्टीप्लाई भी करते हैं और इन दोनों को आपस में प्लस करते हैं। तो main scale reading plus circular scale की रीडिंग है, और उसमें से हमेशा माइनस करते हैं एरर का। Zero error is always subtracted, लेकिन नेगेटिव एरर की सूरत में उसके साथ माइनस का साइन पहले से होगा तो वो दोनों माइनस और माइनस प्लस में कन्वर्ट हो जाएगी। So this is how reading is taken using screw gauge. अगर इसके अलावा भी कोई क्वेश्चन है तो you can ask any time. See you in the next experiments video इंशाअल्लाह।